Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक यूनिक और रिफ्रेशिंग ड्रामा लेकर आई हूँ, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए बिना देरी के इस ड्रामे को देखते हैं। ड्रामे की स्टार्टिंग में होस्ट आइस ब्यूटी को इंट्रोड्यूस करती है, जो उस नाइट की बिगेस्ट बार्गेनिंग चीफ होती है। फिर वो आइस ब्यूटी से कपड़ा हटाती है, जिसे वहाँ बैठे सब लोग देखते रह जाते हैं। होस्ट कहती है कि आइस ब्यूटी सिर्फ प्रीशियस ब्लड से ही प्रोसेस करती है और फिर बेट हंड्रेड मिलियन से स्टार्ट हो जाती है। होस्ट कहती है कि अब हम देखते हैं कि इस शहर का सबसे पावरफुल गैम्बलिंग किंग कौन है। तब एक आदमी छः मिलियन बोली लगाता है। एक लेडी कहती है कि मैं इसे नौ मिलियन में अपना पेट बनाना चाहती हूँ। तभी एक आदमी पंद्रह मिलियन बोली लगाता है और वो आइस ब्यूटी को टच करने की कोशिश करता है, जिससे उसे करंट लग जाता है। इसके बाद हमें कहानी के मेन हीरो को दिखाते हैं, जिसका नाम मिस्टर शाओ रहता है। सेक्रेटरी कहता है कि आइस ब्यूटी की कीमत पंद्रह मिलियन तक इंक्रीज हो गई है। क्या आइस ब्यूटी का ब्लड आपको डिटॉक्सीफाई करेगा? मिस्टर शाओ कहते हैं कि मुझे इससे मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ आइस ब्यूटी चाहिए। सेक्रेटरी आइस ब्यूटी को जीत कर ले आता है। मिस्टर शाओ आइस ब्यूटी की तरफ बढ़ने लगते हैं। सेक्रेटरी कहता है कि जरा संभल कर, ये 200 साल पुरानी है, क्या सच में आप ये कॉफिन खोलना चाहते हैं? मिस्टर शाओ कहते हैं कि तुम जाके स्विच ढूंढो। फिर मिस्टर शाओ उसके कॉफिन को छूते हैं, जिससे उनकी उंगली से ब्लड निकलने लगता है। तभी ज़मीन हिलने लगती है और अर्थक्वेक जैसा आने लगता है। आइस ब्यूटी कॉफिन से बाहर निकलती है। सेक्रेटरी कहता है कि ये तो कितनी सुंदर है। आइस ब्यूटी मिस्टर शाओ से हक करने के लिए कहती है। मिस्टर शाओ उसे देखकर हंसने लगते हैं। सेक्रेटरी कहता है कि ये क्या हो रहा है। मिस्टर शाओ पहली बार किसी लड़की को देखकर मुस्कुरा रहे हैं। फिर आइस ब्यूटी मिस्टर शाओ की गोद में चढ़ जाती है। इसके बाद मिस्टर शाओ आइस ब्यूटी से कहते हैं कि क्या तुम जानती हो कि तुम यहाँ क्यों हो? मैंने तुम्हें बीस मिलियन देकर जीता है, अब तुम मुझे इसका रिपे कैसे करोगी? आइस ब्यूटी कहती है कि आप मुझे मारना चाहते हैं। मिस्टर शाओ चाकू को नीचे रख देते हैं और कहते हैं कि मुझे तुम्हारा ब्लड चाहिए। आइस ब्यूटी कहती है कि ठीक है, पर थोड़ा हल्का कट करिए। मिस्टर शाओ कहते हैं कि क्या तुम इसका रीज़न नहीं पूछोगी? आइस ब्यूटी कहती है क्योंकि मुझे आपका रिपे करना है। जैसे ही मिस्टर शाह उठते हैं उन्हें दौरा पड़ने लगता है। आइस ब्यूटी उन्हें देखती रहती है। मिस्टर शाह कहते हैं कि मुझे तुम्हारे ब्लड की ज़रूरत है, इसलिए तुम जल्दी खुद से कट लगाओ। आइस ब्यूटी चाकू उठाकर कट लगा लेती है। मिस्टर शाह कहते हैं कि तुम्हारी बॉडी की ठंडी हवा मेरे अंदर के आग के पॉइजन को दबा सकती है। आइस ब्यूटी मिस्टर शाह के पास आ जाती है। मिस्टर शाह उसे पकड़कर लेट जाते हैं और खुद को रोक नहीं पाते हैं। इसके बाद सेक्रेटरी मिस्टर शाह से कहता है कि इसे लेबोरेटरी से चुरा लिया गया था और सिटी कसिनो में इसे बेच दिया गया था। इसे बहुत सारे रिच लोगों ने खरीदा, बट कोई भी इसे देख नहीं पाया, इसलिए सीशैंग ने इसे कसिनो एनिवर्सरी सेलिब्रेशन में यूज किया। आइस ब्यूटी को चॉपस्टिक से खाना खाने में दिक्कत हो रही होती है। वो मिस्टर शाह से हेल्प मांगती है।
मिस्टर शाह उसे अपने पास बुलाते हैं और अपनी गोद में बैठा लेते हैं। आइस ब्यूटी चॉपस्टिक से खाना खाने की कोशिश करती है, बट वो गिर जाता है। मिस्टर शाह उसे अपने हाथ से खिलाने लगते हैं, बट वो नहीं खाती। मिस्टर शाह कहते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है, पर आइस ब्यूटी को उसका नाम पता नहीं होता। मिस्टर शाह कहते हैं कि आज से तुम्हारा नाम चूवैन है। तभी सेक्रेटरी आकर कहता है कि हमें फॉलो किया जा रहा है। मिस्टर शाह कहते हैं कि हमें यहाँ से निकलना होगा। फिर वो आइस ब्यूटी पर अपना कोट डाल देते हैं और उसे उठाकर ले जाने लगते हैं। इसके बाद मिस्टर शाह सेक्रेटरी से कहते हैं कि क्या तुम्हें उस अदर पार्टी का पता चला। सेक्रेटरी कहता है कि हमें लगता है कि वो सेकंड मास्टर चुबाइन है। फिर वो कहता है कि आइस ब्यूटी का कोल्ड ब्लड बहुत इफेक्टिव है, इससे आपकी बॉडी की फायर टॉक्सिन भी खत्म हो जाएगी। फिर आप इसका ब्लड क्यों नहीं ले रहे हैं? तभी वहाँ गोलियां चलने लगती हैं। इसके बाद मिस्टर शाह आइस ब्यूटी को दूसरे हॉस्पिटल में ले आते हैं। आइस ब्यूटी उन्हें कोट उतार कर दे देती है। वो सोचती है कि दोनों ग्रुप के लोग हम पर हमला करना चाहते हैं। तभी कोई गेट खटखटाता है। आइस ब्यूटी गेट खोल देती है। कुछ लोग बंदूक लेकर रूम में एंटर हो जाते हैं। एक लेडी आइस ब्यूटी को पकड़कर बेहोश कर देती है और कहती है कि ये तो आइस ब्यूटी है, इसके ब्लड से बड़ी से बड़ी बीमारी भी ठीक हो सकती है, हम इसे अच्छे दामों में बेचेंगे। तभी वो लड़का कहता है कि बेचने से पहले पाँच मिनट में इसके साथ खेलना चाहता हूँ। लेडी कहती है कि नहीं, अगर इसकी बॉडी पर निशान पड़ गया तो इससे प्राइस कम हो सकता है। एक बार तुम्हारे पास पैसे आ जाएंगे तो तुम्हारे पास बहुत सी वुमेन आ जाएंगी। तभी आइस ब्यूटी उठ जाती है और वो कहती है कि तुम लोग मुझे बेचना चाहते हो, और वो इन लोगों को गिरा देती है। दूसरी तरफ हमें मिस्टर शाह को दिखाते हैं। एक आदमी मिस्टर शाह पर गन ताने होता है। मिस्टर शाह उस आदमी की गन गिरा देते हैं। तभी वहाँ आइस ब्यूटी आ जाती है। मिस्टर शाह उसकी तरफ देखते हैं। सेक्रेटरी कहता है कि सेकंड मास्टर इस टाइम आपको मारना चाहते थे। मिस्टर शाह कहते हैं कि पहले हमें यहाँ से निकलना होगा, और वो आइस ब्यूटी को रूम में ले आते हैं। सेक्रेटरी आइस ब्यूटी से कहता है कि तुम कौन हो? मिस्टर शाह उसका हाथ हटा देते हैं। सेक्रेटरी वहां से चला जाता है। मिस्टर शाह आइस ब्यूटी से कहते हैं कि तुमने मुझे क्यों बचाया, तुम्हारा पर्पस क्या था? तब आइस ब्यूटी मिस्टर शाह को अपनी तरफ खींचती है और उन्हें किस करती है। मिस्टर शाह उसे बेड पर लेटा देते हैं और उसके गले पर वो तिल देख लेते हैं। फिर वो उसे किस करने लगते हैं। तभी सेक्रेटरी उस रूम में आ जाता है और उन्हें देखकर जाने लगता है। मिस्टर शाह उसे रोक देते हैं। आइस ब्यूटी मिस्टर शाह से कहती है कि इस बार आपसे कोऑपरेट करके मज़ा आया, मैं नेक्स्ट टाइम का वेट करूंगी। इसके बाद मिस्टर शाह आइस ब्यूटी के रूम में आ जाते हैं। वो वहाँ बैठी होती है। मिस्टर शाह कहते हैं तुम अभी क्या कर रही थी? आइस ब्यूटी कहती है कि मैं टाइम काउंट कर रही थी।
तभी मिस्टर शाह उसके गले पर वो तिल देख लेते हैं। उसी वक्त मिस्टर शाह के पास कॉल आने लगता है। सेक्रेटरी कहता है कि आप जल्दी चू फैमिली में आ जाइए, आपके ग्रैंडपा मरने वाले हैं। मिस्टर शाह ग्रैंडपा को देखने आते हैं और सेक्रेटरी से कहते हैं कि डॉक्टर कॉन्ग को बुलाओ। रोइंग कहती है कि ये ग्रैंडपा के लास्ट मोमेंट है, क्या तुम ऐसे वक्त में भी उस वाइल्ड डॉक्टर को बुलाना चाहते हो? मिस्टर शाह कहते हैं, अगर डॉक्टर कॉन्ग वाइल्ड डॉक्टर हैं तो तुम क्या हो? रोइंग आज ब्यूटी को देखकर कहती है कि ये वुमेन कौन है, तुम इस वुमेन को यहाँ तुम्हारे साथ प्ले करने के लिए लाए हो। मिस्टर शाह कहते हैं कि तुम अपना मुंह बंद रखो, ये मेरी वुमेन है। इसके बाद डॉक्टर कॉन्ग ग्रैंडपा को चेक करके बाहर निकलते हैं। मिस्टर शाह कहते हैं कि ग्रैंडपा कैसे हैं? डॉक्टर कहते हैं कि मुझे माफ़ कर दो, मैं उन्हें नहीं बचा पाया। मिस्टर शाह कहते हैं कि ये तुम क्या कह रहे हो? डॉक्टर कहते हैं कि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी और वो इस टाइम पूल में गिर गए। मुझे उनकी पॉकेट से कुछ मिला है और वो उसे इयरिंग दिखाते हैं। मिस्टर शाह कहते हैं कि ये इयरिंग तो रूइंग का है। इसके बाद मिस्टर शाह को ग्रैंडपा के साथ बिताए हुए मोमेंट याद आने लगते हैं। फिर वो आइस ब्यूटी को रूम में ले आते हैं और उससे कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए कुछ खरीद के लाता हूँ। इसके बाद आइस ब्यूटी ग्रैंडपा के पास आ जाती है और उनका हाथ पकड़कर कहती है कि ये अभी तक मरे नहीं हैं और वो अपनी शक्तियों से उनका ट्रीटमेंट करती है। तभी वहाँ डॉक्टर आ जाता है और ग्रैंडपा का हाथ पकड़कर कहता है कि तुमने इन्हें बचाया। आइस ब्यूटी बेहोश होने का नाटक करने लगती है। इसके बाद डॉक्टर मिस्टर शाह से कहते हैं कि आइस ब्यूटी भूख से बेहोश हो गई थी। मिस्टर शाह कहते हैं कि तुम यहीं इसके पास रहो और इसे छोड़कर कहीं मत जाना। इसके बाद डॉक्टर आइस ब्यूटी से कहते हैं कि ग्रैंडपा अचानक जिंदा कैसे हो गए थे। आइस ब्यूटी कहती है कि वो तो पहले से ही जिंदा थे। डॉक्टर कहता है कि ये इम्पॉसिबल है, वो तुम हो जिन्होंने उन्हें बचाया है, जिस पर आइस ब्यूटी उसका हाथ मोड़ देती है। डॉक्टर कहता है कि ठीक है, मैं किसी को कुछ नहीं कहूँगा। इसके बाद सभी डॉक्टर कॉन्ग से हाथ मिलाने लगते हैं। मिस्टर शाह कहते हैं कि आज से तुम ग्रैंडपा की हेल्थ का ध्यान रखोगे। रोइंग कहती है तो तुम सच में ग्रैंडपा की केयर के लिए एक डॉक्टर को रखोगे। मिस्टर शाह कहते हैं कि अगर तुम में एबिलिटी होती तो मैं ये काम तुमको देता, पर अफसोस कि तुम्हारे पास एबिलिटी नहीं है। इसके बाद बायन अपनी लवर से लाओयन को देखने के लिए बोलता है और वो लुयन से मिलने आ जाते हैं और उसे रूम में ढूंढने लगते हैं। तभी लुयन बायन के पैर पकड़ने लगता है। बायन कहता है कि तुम्हारी ऐसी हालत किसने की? लुयन मिस्टर शाह का नाम लेता है। ये सुनकर बायन वहां से जाने लगता है। तभी उसकी लवर उस पर गन तान के खड़ी हो जाती है और कहती है कि तुम कहाँ जा रहे हो? बायन कहता है तो तुम टिंग शाओ की पर्सन हो, तुम ये सब पैसों के लिए कर रही हो ना, मैं तुम्हें और पैसे दूंगा, मुझे जाने दो। और वो उसकी गन हटाकर भागने लगता है। फिर मिस्टर शाह से टकरा जाता है। मिस्टर शाह उसे बांध देते हैं। बायन कहता है कि मुझे जाने दो, मैं तुम्हारा सेकंड ब्रदर हूँ, क्या तुम मुझे मारना चाहते हो? मिस्टर शाह कहते हैं कि मुझे तुम्हारे लेग चाहिए। बायन कहता है क्या तुम पागल हो गए हो, मैं तुम्हें मार दूंगा। मिस्टर शाह कहते हैं कि मैं तुम्हें लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ, ऐसे सपने मत देखो जो पूरा नहीं हो सकते।
बायन कहता है तो तुम्हें क्या लगता है कि ऐसा करके तुम चू फैमिली के हेड बन जाओगे? वो पोजीशन सिर्फ मेरी है। मिस्टर शाह कहते हैं तो तुम इस वजह से मुझे मारना चाहते हो। बायन कहता है कि तुम्हारे पास इसके क्या एविडेंस है। मिस्टर शाह सेक्रेटरी से कहते हैं कि इसे दूसरे शहर में फेंक दो। इसके बाद मिस्टर शाह एक स्टोर में आते हैं जहां आइस ब्यूटी एक वॉच को उठाकर शॉपकीपर से कहती है कि ये वॉच कहाँ से आई। वो कहता है कि ये 200 साल पुरानी वॉच है, ये हमारे स्टोर की बेस्ट प्रोडक्ट है, हम इसे सेल नहीं करेंगे। आइस ब्यूटी मिस्टर शाह से कहती है कि मुझे ये वॉच चाहिए। मिस्टर शाह उसे डबल प्राइस देकर खरीद लेते हैं। इसके बाद आइस ब्यूटी मिस्टर शाह से कहती है कि क्या आप इस वॉच को नहीं पहचानते? मिस्टर शाह कहते हैं कि मैं नहीं जानता। आइस ब्यूटी सोचती है कि ये वॉच ओरिजिनली हमें बिलोंग करती है। इसके बाद मिस्टर शाह आइस ब्यूटी से कहते हैं तो तुम अभी भी खुश नहीं हो, और वो उसे कैंडी देते हैं। आइस ब्यूटी को कैंडी देखकर अपने पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं। जब वो उदास बैठी होती है तब मिस्टर शाह उसके पास कैंडी लेकर आते हैं। इसके बाद मिस्टर शाह को गार्ड आकर बताता है कि चू बायन गायब हो गया है और वो उन्हें बायन के गायब होने वाला वीडियो दिखाता है। आइस ब्यूटी कहती है तो यहाँ और भी सुपर पावर्स हैं। इसके बाद मिस्टर शाह सेक्रेटरी से कहते हैं कि क्या तुम्हें वो मिला? सेक्रेटरी कहता है कि बायन अभी अब्रॉड में है। तभी अलर्ट आने लगता है। सेक्रेटरी कहता है कि उसे पता चल गया है कि हम उसे ढूंढ रहे हैं, उसने हमारी फायरवॉल ब्रेक कर दी है। मिस्टर शाह कहते हैं कि किसी बड़े हैकर को बुलाओ, मैं अपने भाई को इस बार नहीं जाने दे सकता। इसके बाद मैट रोइंग के पास आइस ब्यूटी का वीडियो लेकर आती है। दूसरी तरफ मिस्टर शाह और आइस ब्यूटी एक दूसरे के क्लोज आने लगते हैं। तभी मिस्टर शाह को फिर से दौरा पड़ने लगता है। रोइंग आकर आइस ब्यूटी को बेहोश कर देती है। मिस्टर शाह कहते हैं कि तुम क्या करना चाहती हो? रोइंग कहती है कि आइस ब्यूटी का ब्लड वर्ल्ड में मोस्ट प्रीशियस थिंग है, फिर तुम उसका सारा ब्लड अकेले यूज़ करना चाहते हो। मिस्टर शाह कहते हैं कि वो मेरी है। रोइंग कहती है कि अब से आइस ब्यूटी मेरी है और वो गार्ड से आइस ब्यूटी को ले जाने के लिए बोलती है। मिस्टर शाह रोइंग से कहते हैं कि तुम उसे कहाँ ले गई हो? रोइंग कहती है कि मैं उसे सबसे वैल्यूएबल प्लेस लेकर जाऊंगी। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है।